बगवान के बाद अगर हम किसी को याद करते हैं वो है डॉक्टर आपको पता है कि डॉक्टर कैसे बनता है? कितनी तपस्या के बाद एक डॉक्टर बनता है? एक डॉक्टर बनने के लिए सबसे पहले तो अपने परिवार को त्यागना पड़ता है बच्पन कहां गया है पता है नहीं चलता जवानी तो जैसे आई ही नहीं 32-33 साल पढ़ाई करने के बाद डॉक्टर मन के आता है और सबसे बड़ी जान करी आपको दो असली परिक्षा 32-33 साल जो परिक्षा दी वो बूल जाएगे आप असली परिक्षा तो अब शुरू होती है डॉक्टर जब उसे ये सुनना पढ़ता है कि डॉक्टर डॉक्टर तो लूरते बहुत है डॉक्टर ऑपरेशन की जरूरत नहीं होती फिर भी ऑपरेशन करते हैं डॉक्टर कमिशन देते हैं, यहां तक उनको सुनना पड़े, आप देखिए इतने साल पढ़ने के बाद भी डॉक्टर को यह सुनना पड़े, फैमिली छोड़ी, परिवार छोड़ा, गरबार छोड़ा, दॉक्ट साब खाना खा रहे हैं, खाना? मेरा पेशन्ट मर रहे हैं उनको धया नहीं आती, कैसे डॉक्टर हैं? डॉक्टर कांट गो एनिवेर, डॉक्टर कांट स्लीप, मेरा मरीज मर्दा पर तुसी कोड़ जी गए के अंदे पर हो, वाट इस दिस? डॉक्ट साब जरा आ रहे हैं अभी, वो उनके गर में कोई मेमान है, मेमान? डॉक्टर के गर में मेमान? सब जूट बोलते हैं, सब जूट बोलते हैं, जितने भी पेशन्ट डॉक्टर के पास आते हैं, उनके गर वाले सभी इंपेशन्ट होते हैं, he can't be sick, डॉक्टर भी क खाना खा रहे हूँ, what is this? डॉक्टर कांट एट, डॉक्टर कांट स्लीप, डॉक्टर कांट गो टो एनी फंक्शन, यहां तक कि अगर खुदा ना कहसता डॉक्टर की मा या पिता का दिहान थो जाए, तो तब भी पेशन जानते हो क्या कहते हैं, अरे डॉक्टर के फादर की डेथ हो गई, तो तो डेथ हो गई, मेरा पेशन तो भी जिंदा है ना, बुलाईए या डॉक्टर को बुलाईए, मतलब डॉक्टर, डॉक्टर को उन्होंने अराम नहीं करने देना, यह है लाइफ डॉक्टर की, See, see their stress, you know, how much stress doctor is bearing on the head. सबसे पहले तो मरीज को बचाने का stress, फिर वो बचा रहता है, अच्छी तरह वो stress, फिर कहीं जा नहीं सकता है, अपनी परिवार को कुछ समय देने का stress, पुरी लाइफ उसकी stress के अंदर गोज़ जाता है.